Hi everyone, so welcome to Guidely YouTube channel. So जिस तरीके से मैंने आरआरबी पीओ मेंस का REASONING का ट्रेंड बनाया था तो काफ़ी अच्छा रिस्पांस रहा। Thank you guys so much. And अब आई बारी है IBPS CLERK की। दोस्तों मेरे बारे में आपको पता है मैं REASONING पढ़ाता हूँ, तो इसलिए मैं पूरा डेप्थ में एनालिसिस लेके आया हूँ। बट आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक ज़रूर देखना प्लीज़, ठीक है ना। आपको अच्छा महसूस होगा, जो आप डर रहे हैं कि यार कहाँ से करें, शुरुआत कहाँ से करें, क्या करें, सब चीज़ मिल जाएगी इस वीडियो में, ठीक है ना। बट अगर आप कुछ भी परचेज़ करना चाहते हैं, चाहे वो रुद्रा बैच हो या पीडीएफ बैच हो या रफ्तार बैच हो या जीए हसल बैच हो या फिर इंटरव्यू बैच हो या कोई भी ऑफलाइन ऑनलाइन इंटरव्यू बैच हो, आप कोड यूज़ करोगे बी वन टू तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। और अगर कोई भी इशू आता है, नहीं हो रहा है, तो at the rate Rohit sir, at the rate Rohit sir Guidely मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप मुझे यहाँ पे, अ, टैग कर सकते हो और पूछ बता सकते हो अपनी क्वेरी, ठीक है ना। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहले 2023 से ही शुरुआत करेंगे कि 2023 में REASONING का क्या ट्रेंड था। अब आपको ये बात पता और होगी कि 2022 से, अ, पेपर पैटर्न में चेंज ये हुआ कि सेक्शन वाइज कर दिया, सेक्शन ए सेक्शन बी, ठीक है ना। तो सेक्शन ए, सेक्शन ए में पजल डाली सबसे पहले, और पजल ये स-, कोई बच्चा नहीं कि कहता कि सर कर ली, सब कह रहे थे सर बहुत घुमाऊ थी, बहुत बहुत ट्रिकी थी। जिसमें दो ईयर दिए थे 1998 और 1999, 12 परसेंट थे, और एक कंडीशन थी कि 1998 में ज़्यादा लोग हैं एज कंपेयर टू 1999 में, ठीक है। और अच्छे खासे स्टेटमेंट यूज हुए थे इसमें। दूसरी सेक्शन ए में ही दूसरी पजल, ईस्ट टू वेस्ट 13 लोग थे, ईस्ट टू वेस्ट 13 लोग थे और 3 की 3 वैकेंट थी, ये भी बहुत ट्रिकी थी। सो, अ, सेक्शन ए में दो पजल इन्होंने डाली और कुछ एक दुक्का मिसलेनियस था। तो सेक्शन ए क्या है, सेक्शन ए पहले आपको इसके बारे में बता दे। सेक्शन ए में 2 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं और सेक्शन बी में 1 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है ना। अब आइए आपको बात करें सेक्शन बी में द सिलोजम्स पूछा, सॉरी, अ, कहाँ गया, हाँ सिलोजम्स पूछा था आपसे, सिलोजम्स पूछा, उसमें 3 क्वेश्चन थे, 4 स्टेटमेंट 3 कंक्लूजन वाले। इनइक्वालिटी थी कोडेड, इनपुट आउटपुट था न्यूमेरिकल बेस्ड। अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप अपने क्वेश्चंस को किस तरीके से सेलेक्ट करेंगे, मॉक दे रहे हैं तो किस तरीके से देना है, अब आपको ये भी आपको सीखने को मिलेगा।
Alpha numeric step based आई थी, लॉजिकल के छह से सात क्वेश्चन से, डेटा सफिशिएंसी दो स्टेटमेंट से तीन से चार क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिले थे। रिजल्टेंट बेस्ड सीरीज आती थी, इसमें आई थी तीन रो आई थी, एक रो, दो रो, तीन रो, जिसका रिजल्टेंट यहाँ आएगा, इसका रिजल्टेंट यहाँ आएगा, इसका रिजल्टेंट यहाँ आएगा, फिर इनसे कुछ करवाएगा, इनसे कुछ करेगा और टिक करवाएगा। बॉक्स बेस्ड पजल थी जिसमें अनसर्टेन नंबर ऑफ बॉक्सेस थे, प्लस वेरिएबल भी थी। तो ऑल ओवर देखा जाए paper was moderate to difficult side. अगर मैं इस पेपर में बैठ रहा हूं तो मैं क्या करता, मेरी स्ट्रेटजी नॉट इसी आने वाले 2024 में भी अगर मान लीजिए मेरा पेपर क्लियर हुआ है IBPS CLERK का, तो मैं कैसे करूंगा ना, मैं पजल को सबसे पहले छूने वाला हूं बिल्कुल भी ना, मैं पजल को तो बिल्कुल नहीं छूंगा, मिसलेनियस को छूंगा। मिसलेनियस में भी पहले मैं इनपुट आउटपुट नहीं छूंगा, कोडिंग डिकोडिंग जो लॉजिकल वाली होती है जिसमें लॉजिक ढूंढना बिल्कुल नहीं छूंगा। क्या करूंगा, सबसे पहले मिसलेनियस करना है, सिलॉग्स में नंबर लूंगा, इनइक्वालिटी में नंबर लूंगा, अल्फा न्यूमेरिक में लूंगा, उसके बाद डेटा सफिशिएंसी में लूंगा, रिजल्टेंट में ये करूंगा। इसके बाद मैं पजल पे देखूंगा कि मैं कौन-कौन सी पजल करने में सक्षम हूं, मैंने घर में कौन सी पजल लगाई है, मैंने बॉक्स बेस लगाई है, रोहित सर ने कराई है अनसर्टेन वाली, बहुत कराई है। अगर आप पजल सेशन जाके देखेंगे, not Rohit sir, any faculty you can watch, बहुत से पजल्स के अगर, अगर आपको पजल लगानी है तो टारगेट लेके चलिएगा, एक नहीं तो दो पजल आपको ढूंढनी ही ढूंढनी है कि हाँ यार मेरा काम बन जाए। इस चक्कर में मत पड़े रहना कि यार दो दो मार्क्स वाली पजल उठा लेते हैं, पता नहीं है कि कर पाएंगे कि नहीं, तो सर हमारा ज़्यादा मार्क्स आ जाएगा। भाई ये चीज़ें मत समझना ऐसे, ठीक है। मान लो दो दो मार्क्स वाले पजल में आपके पास कोई एक ऐसी पजल आ जाती है जो आप कर चुके हो घर पे, तो आप करो, तब तो करो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कभी रिस्क मत लो। बात समझ में आ रही है? तो अच्छा खासा अटेम्प्ट आपका हो जाएगा। आपको माइंड को यहाँ बहुत अच्छा यूज़ करना है। मैं बेटा आपको बता रहा हूँ, सिलेक्शन, जो क्वेश्चन का सिलेक्शन है कि कौन सा क्वेश्चन करे कौन सा क्वेश्चन ना करे, ये बहुत मैटर करेगा आपके IBPS CLERK 2024 में। मतलब अच्छे लेवल का पेपर आता है क्योंकि आपको forty two forty sorry forty five minutes मिलते हैं, 45 मिनट्स मिलते हैं आपको इस सेक्शन के, सेक्शन क्योंकि इसमें भी सेक्शनल टाइमिंग है, है तो आपको अच्छा सा सोच समझ के सॉल्व करना है। बाकी मैं बात करता हूँ अब 2022 में। 2022 में भी सेक्शन वाइज आया था, जिसमें आपका एक मार्क्स, सॉरी ये दो दो मार्क्स वाले थे, ये दो मार्क्स वाले थे और ये आपके एक मार्क्स वाले थे, ठीक है ना। जहां पे आपको अब देखो इनपुट आउटपुट दे दी, नंबर बेस्ड चार क्वेश्चन आठ मार्क्स, दो दो मार्क्स का था। एज बेस्ड पजल थी नाइन परसेंट, चार क्वेश्चन आठ मार्क्स। इसमें कंडीशन आपको होगी, मैंने भी बहुत बार क्वेश्चंस कराया है कि जैसे 1998 की ए की बर्थ ईयर है तो मैं बी की अगर एज पूछूँ कि एज कितनी है तो लास्ट टू डिजिट जो है ए की या तो 98 हो सकता है या तो 89 रिवर्स में। बात समझ में आ रही है? इस तरीके से बात समझ में आ रही है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन मैंने कराया है। कोडेड इनइक्वालिटी, देखिए अभी आपको मैं कुछ टर्म्स बताऊंगा, वो कर लेना, प्रैक्टिस पीडीएफ बंडल से ही कर लेना। Syllogisms logically does not follow वाले आए थे, कोडेड ब्लड रिलेशन आई थी, डेटा सफिशिएंसी आई थी, सीरीज बेस्ड एक क्वेश्चन था, कुछ, कुछ काम कराया था, कंसोनेंट माइनस वन करो, वॉवल में प्लस थ्री करो, फिर जो रिपीट हो रहे हैं उनको रिमूव कर दो। सुडोकू बेस्ड पजल, अब इसमें क्या था जानते हैं, सुनिए मैंने करवाया है ये पे, पे ऐसे ऐसे करके रेड ग्रीन येलो ब्लू करके कलर्स लिखे थे। अगर रेड समझ समझिए, अगर रेड मान लीजिए यहाँ पे आ चुका तो दोबारा रेड यहाँ कहीं नहीं आएगा और इस रो में कहीं नहीं आएगा, सुडोकू बेस था, ठीक है। इस तरीके का क्वेश्चन था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आपको मैं करवा दूंगा एक बार। फ्लोर फ्लैट था जिसमें चार फ्लोर थे, दो फ्लैट थे, वेरिएबल के साथ था, डेजिग्नेशन बेस्ड थी, छह पोस्ट थी और इक्कीस मेंबर थे। पजल सुनने में आसान लगा या कर लेंगे, कर लेंगे भाई। None of the single puzzle is easy, all puzzle are tricky. Statement में कुछ गड़बड़ करोगे गेम ओवर हो जाएगा। डे बेस्ड पजल थी, वेरिएबल था इसमें, लॉजिकल REASONING 2022 का। अब 2021 में बात करते हैं। तीन रोज सिक्स पर्सन ईच में थी। कैसे था? ऐसे देखो, ये ऐसे ऐसे देख रहे हैं, सब लोग नीचे देख रहे हैं, और यहाँ वाली बीच वाली रो में कुछ लोग आपके नॉर्थ और कुछ लोग साउथ देख रहे हैं और इनको देख रहे हैं, ऐसे ऐसे टाइप का पैटर्न था। Six person each row, month base with date थी, ठीक है भाई, डुएबल था, कर सकते थे। डे बेस था, डुएबल था। अनसर्टेन पर्सन सर्कुलर में थी, लीनियर में नहीं थी, और मिक्स डायरेक्शन मतलब कुछ लोग अंदर कुछ लोग बाहर। इनपुट आउटपुट नंबर के साथ साथ वर्ड था और बाद में वो कन्वर्ट हो जा रहे थे सिंबल्स के अंदर, ठीक है। नंबर था, स्टार्टिंग हुई थी नंबर और वर्ड की, फिर बाद में कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करके सिंबल में कन्वर्ट हो जा रहे थे, ये लॉजिक लग रहा था। अच्छा, और लॉजिकल REASONING आई थी, coded blood relation, data sufficiency, condition based coding थी। इसमें क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, कंडीशन बेस्ड कैसी थी। एक इस तरीके से क्वेश्चन आपने देखा होगा ये करके कि ऊपर लेटर दिए होते हैं, नीचे सिंबल दिए होते हैं, हर लेटर का एक एक सिंबल होता है। फिर पाँच छः छः condition, step one, condition one, condition two, condition three थी। तो बताओ बोल्ड का क्या कोड होगा, तो कंडीशन दी होगी, उस कंडीशन को पढ़ के हमें तो इस टाइप की कोडिंग डिकोडिंग को करना है। अब देखिए, अब देखिए मैंने आपको क्या बताया, आपने, आपने एक चीज देखी कि थ्रू आउट द ईयर आपने एक चीज देख ली कि डेटा सफिशिएंसी आएगा ही आएगा आपके 2024 में, कम से कम तीन से लेके चार क्वेश्चन आएंगे आएंगे। कैसे दो स्टेटमेंट वाले आएंगे, और इसके अंदर तो सब कुछ आता है, डायरेक्शन पूछ लेगा, ब्लड रिलेशन पूछ लेगा, लीनियर पूछ लेगा, सेटिंग अरेंजमेंट, कोई भी पजल पूछ लेगा।
कमांड बना लो, कोई भी डाउट मत रखो, कोई भी डाउट मत रखो। दूसरा, अब आपने देखा कि अगर हम कहें कि मिसलेनियस में तो कोडेड ब्लड रिलेशन आएगा ही आएगा, प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। कोडेड, कोडेड इनइक्वालिटी आएगा ही आएगा, ठीक। अब आपको सर कोडेड सिलॉक्स कर ले क्या, अब वो समय नहीं है भाई कि रिवर्स सिलॉक्स कर लो, रिवर्स तो नहीं आएगा गारंटी है, कोडेड भी आ सकता है, कोडेड इन कोडेड सिलॉक्स, बट बहुत कम चांसेस हैं। तो सिलॉक्स में ज़्यादा टाइम मत दो, क्यों तुमने अगर तुमने प्री वाली पढ़ रखी है ना तो भाई इसको टाइम मत दो ज़्यादा। इनइक्वालिटी में भी ना ज़्यादा टाइम नहीं देना, बस प्रैक्टिस कर लो, एकदम रिवाइज कर लो कंसेप्ट। कोडेड ब्लड रिलेशन में प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि कुछ ट्रिकी ट्रिकी चीज़ें आती हैं, जैसे कि कोडेड में आ जाती हैं एक दो चीज़ें कि पैटर्न चेंज कर देते हैं, जैसे ए डॉलर बी, इसका मतलब है कि बी जो है फादर इन लॉ है ए का, तो देखो यहाँ पे चेंज कर दिया। ये बस यहाँ पे ध्यान देने वाला होता है कोडेड ब्लड रिलेशन में, तो थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे आ जाएगा। अब बात करते हैं कोडिंग डिकोडिंग। अच्छा, कोडिंग डिकोडिंग होती है एक लॉजिकल वाली, जिसमें नंबर सिंबल लेटर होते हैं। हम नहीं करेंगे भाई, हम देखते हैं स्किप करते हैं भाई, मान लो मेरी बात प्लीज, फंस जाओगे, पेपर स्पॉइल हो जाएगा। लेकिन कोडिंग डिकोडिंग करनी है तो कौन सी करनी है, जैसे कि आ, हमारे पास आती है कंडीशन वाली, जैसे कंडीशन बेस्ड आती है, जो जिसमें आपको अभी मैंने बताया कंडीशन बेस्ड आती है, वो वाली कोडिंग डिकोडिंग को ढूंढना, और अगर दिया है तो करना। वैसे अगर मैं बात करूं इनपुट आउटपुट, भाई इनपुट आउटपुट में ना एकदम एंड में इस टॉपिक को रखना, मिसलेनियस अगर कर रहे हो और मिसलेनियस वाले के एंड में आ रहे हो तो देखना इनपुट आउटपुट में अगर लॉजिक मिल गया तो करना, अदरवाइज मत करना, कोई जरूरत नहीं है भाई मेरे, कोई जरूरत नहीं सर, इसलिए बताऊं तो। उसके बाद इतना करने के बाद तब पजल सेक्शन पे स्विच करोगे और ढूंढोगे कम से कम एक नहीं तो दो पजल सेट जो कि तुम कर पाओ। अच्छा खासा अटेम्प्ट कर, मार्क किया होगे 2024 में। गाइस मेरे मेरी बात सुन लेना प्लीज यार, मैं, मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, मैं ये सारी चीज़ें मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, ठीक है, कमेंट कर देना बस, ठीक है ना। बाकी कोई और डाउट होता है तो ज़रूर पूछो, मेरा टेलीग्राम ग्रुप है ये ज्वाइन कर लेना। कुछ भी परचेज करते हो Guidely से तो coupon code B one two को मत भूलना। Bye bye, take care and have a nice day.